उत्राखंड के चमोली में अचाना ग्लेश्य तूटने के बाद जो हासा हुआ इसमें कई लोगों की जाने चले गए इस आपदा में दूसरे राज्य से उत्राखंड में काम करने वाले मजदूर भी शिकार हुए जारकंड के मजदूर भी शिकार हुए जो काम करने के लिए जारकंड से उत्राखंड के चमोली आये हुए थे बीस दिन बीच जाने के बाद भी कई प्रवासी मजदूरों के शब अभी तक नहीं मिले हैं ऐसे में जारकंड के रामगर जिले के चौकदा गाउं के कुछ मजदूर चमोली तरास्ती की चपेट में आ गए उत्राखंड सरकार दोरा लापता मजदूरों को मृत घोशित कर दिया गया घोशना के बाद परीजनों की उमीद तूट कर बिखर गई लेहाजा फिर मजदूरों के परिवारों ने तै कि आगी प्रवासी मजदूरों का पुतला बना कर उनका अंतिम संस्कार किया जाए जिसके बाद परिजन और गाउंवालों ने शब नहीं मिलने के बाद लापता मजदूरों का पुतला बना कर उनका अंतिम संस्कार किया दरसल चमोली में रामगर जिले की गोला प्रकंचेतर की चार मजदूर लापता हो गए मज़ूरों के लापता होने के बाद परिजनों का रो रोक कर बुरा हाल था इस घटना के बाद से उनके घर में मातंग चाया हुआ है परिजनों के आसू भी अपसूप गए है परिजनों को उमीद थे की लापता परीजन मिल जाएंगे इसी उमीद से उनके परिवार जी रहे थे लेकिन सरकार के मझदूरों को मिलत गोशित करने के बाद परिवार की उमीद तूट कर भिखर गई बेटे के बापिस आने की उमीद खोचुगे उत्राखन में लापता हुए मजदूर मितलेश महतो के पिता राजा राम महतो का कहना है कि मेरा बेटा उत्राखन में गाम गरने गया था काफी खोजबीन किया पर कुछ अतापता नहीं चला अंत में हार मान कर पुतले से ही अंतिम संस्कार कर दिया आपको बता दे रिशी गंगा में आई आपदा में लापता दो सो पांच लोगों में से बाततर लोगों के शव मिल चुके हैं जबकी 133 अभी भी लापता है रेस्क्यू अभ्यान जारी है लेकिन टरनल में लगातार पानी का रिसाब होने के कारण यहां मलवा हटाने का काम कापी प्रभावित हो रहा है नियूज डेक्सक कर दो सांदा नियूज अजैंगा है